Whatsapp voice chat option off कैसे करें, इसको हटाना चाहते हो या फिर इसको रिमूव करना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और इस गलती को मत करना ताकि आपका जो यहाँ पे ये जो वॉइस चैट जो है कभी भी नहीं जाएगा। और यदि आप सभी लोग दोस्तों वॉइस चैट के ऑप्शन को हटाना चाहते हो अपने व्हाट्सअप से तो इसको कैसे ऑफ कर सकते हो, कैसे रिमूव कर सकते हो, इसके लिए बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। यदि आप जो यहाँ पे व्हाट्सअप वॉइस चैट से परेशान हो चुके हैं, आपके ग्रुप में आ चुका है, आप यहाँ पे इसको ऑफ कैसे करना है या फिर इसको रिमूव कैसे करना है, व्हाट्सअप यूज़ करते हो तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप इसको ऑफ या फिर हटाना चाहते हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर देना नीचे लाल वाले बटन को दबा के। या फिर आपको जो यहाँ पे दोस्तों इसको ऑफ करना चाहते हो तो इसका यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसको ऑफ करने से पहले आपको एक बात बताऊंगा दोस्तों, ये चीज़ क्या है इसके बारे में आपको अगर आपको एक बार से इसको बारे में आपको जो है समझ में आ गया तो आप आपके हाथ में रहेगा। इसको चाहे तो आप अपनी मर्जी से इसको ऑफ कर सकते हो, इसको अपनी मर्जी से रिमूव कर सकते हो। बस इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखो दोस्तों व्हाट्सअप के अंदर जो है बहुत सारे यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहे हैं, हाल ही में आपको बताऊँगा व्हाट्सअप के ऊपर जो है बहुत सारे यहाँ पे जो है ऑफिशियल तर, तरीके का जो यहाँ पे जो है दोस्तों फीचर जो ये जो आपको जो जितने भी व्हाट्सएप के ऊपर जो फीचर्स देखने को मिलते हैं जो जो कि दोस्तों आपको जो व्हाट्सएप की तरफ से ऑफिशियली देखने को मिलते हैं। अब इस फीचर को हम जो है कैसे बंद कर सकते हो अब मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने जैसे यहाँ पे जो इस वॉइस चैट के ऑप्शन के बारे में सुना था तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। ये जो वॉइस चैट है दोस्तों, आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हो, आप क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ से जो है स्टार्ट वॉइस चैट के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो दोस्तों आप जो यहाँ पे इस ग्रुप के अंदर जो भी आपके ग्रुप के अंदर जितने भी मेंबर रहेंगे, जितने भी यहाँ पे जो पर्पस के लोग रहेंगे, उनको जो एक नोटिफिकेशन जाएगा। जैसे कि आप वीडियो कॉल करते हो, ऑडियो कॉल करते हो, उसी तरीके से आपका जो जितने भी ग्रुप के मेंबर होंगे उनको जो है एक नोटिफिकेशन जाएगा और वो जो है आपसे चैट के साथ बातें भी कर सकते हो। सेम टू सेम जो है ये ऑडियो कॉल की तरह ही काम करता है। अब मैं आपको बता के चलूँ, अब दोस्तों इसको जो है हटाने का जो है प्रोसेस क्या है मैं ये आपको बता देता हूँ। तो देखो दोस्तों ये जो है एक ऑफिशियली ये व्हाट्सअप की तरफ से इसको आप हटा नहीं पाओगे, लेकिन मैं आपको एक तरीका बता दूँ, हंड्रेड परसेंट अगर आप ऐसा तरीका फॉलो करोगे तो मैं आपको एक जो है यहाँ पे एक ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप जो यहाँ पे कॉल का ऑप्शन को वापस से ला सकते हो, इसको वॉइस चैट के ऑप्शन को ऑफ कर सकते हो। उसके लिए आपको जो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जैसे यहाँ से आपको बैक जाना है। अब ध्यान से स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर देना, वरना फिर आपके पूरे चैट्स जो है डिलीट हो सकते हैं, पूरे चैट्स आपके मिस हो सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखते रहना। अब देखो यहाँ पे आप जिस भी आप जिस भी ग्रुप में हो तो आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको जो है आप जिस भी, भी ग्रुप में रहोगे तो उस बंदे को बता देना कि आपको जो है एडमिन हटा दो, ठीक है। अगर आप जो अपने आपका खुद का ग्रुप है या फिर आप जो इसको सिर्फ ऑफ करना चाहते हो तो इस ऑप्शन को तो आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट यहाँ पे ये तरीके को फॉलो कर लेना, ठीक है। ये ये तरीका मैं आपको जो बता रहा हूँ, जो स्टेप बता रहा हूँ, सभी को फॉलो करना है। जस्ट व्हाट्सअप एप्लीकेशन को आपको जो यहाँ से ओपन करना है। अब ओपन करने के बाद ऊपर थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा सेटिंग्स का ऑप्शन। अब इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
अब सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, चैट्स का ऑप्शन मिलेगा, जो कि चैट्स आपको देखने को मिलता है। चैट्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है फटाफट से। अब चैट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अभी जस्ट आपको यहाँ से जो है नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है चैट बैकअप के नाम से। तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, अपने चैट को जो है सबसे पहले बैकअप करना होगा। आप बैकअप करने का तरीका भी जान लो, वरना फिर आपका कभी भी चैट जो है वापस नहीं आएगा, सब कुछ डाटा आपको चला जाएगा। तो इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो को पूरा देख लो। और देखो यहाँ पे जैसे आप चैट्स के बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे देखो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा, वीडियो को लाइक करो, वीडियो को स्किप मत करना, जल्दी बता देता हूँ। देखो अभी यहाँ पे देखो फटाफट से आपको जो यहाँ पे चैट को बैकअप कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। अब देखो चैट्स को बैकअप करने के लिए आपको जो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो गलतियाँ नहीं करना है, ठीक है। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, वही आपको करना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आप बातें तो बहुत सारे करते हैं कि दोस्तों आपको जो है आप बातें बहुत करते हो, ये बहुत करते हो, लेकिन मैं आपको आपकी काम की चीज़ बता रहा हूँ तो आप समझ ही नहीं पाते हो। बाकी कमेंट में आके आप गाली देते हो, तो ऐसा नहीं है, आपको वीडियो को पूरा देखना है। अब देखो यहाँ पे आपको जो कुछ इस तरीके से चैट बैकअप का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो सिंपल यहाँ पे आपको इसके ऊपर आपको जो क्लिक करना होगा। तो ऐसे क्लिक करने से पहले आपको एक तरीका करना है, ठीक है। क्या है, आप देखो इसको यहाँ से डायरेक्टली क्लिक मत करना। बहुत सारे ऐसे लोग जो डायरेक्टली क्लिक करते हैं, इससे आपका चैट कोई बैकअप नहीं होता है। मैं आपको सिंपल प्रोसेस बता देता हूँ। देखो चैट बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक कर दो, थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर दो, व्हाट्सअप ओपन करो और सेटिंग्स में चले जाओ। यहाँ पे आपको मिलेगा चैट्स का ऑप्शन, इस ऑप्शन पे क्लिक कर दो। अब इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करो, यहाँ पे आपको मिलेगा चैट बैकअप। अब चैट बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको बैकअप का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको डायरेक्टली क्लिक नहीं करना है। अब देखो अब यहाँ से नीचे चले जाओ, नीचे जाने के बाद आपको गूगल अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक करके आपकी जो भी गूगल आईडी है आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। अभी मेरी यहाँ पे जो है दोस्तों मैं जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। मेरे यहाँ पे बहुत सारी जीमेल आईडी है, आप कोई भी एक जीमेल आईडी को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं एक जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर देता हूँ। तो देखो आपको सबसे पहले नीचे जाके यहाँ पे अपनी जीमेल आईडी को सेलेक्ट करना है, जो कि आपके पूरे डाटा जो है इसी जीमेल आईडी पे रहेगा। तो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको बैकअप के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद व्हाट्सअप की पूरी की पूरी चैट्स को आपको जो है बैकअप करना पड़ेगा एक ही साथ। अगर आप अपने चैट्स को बैकअप नहीं करोगे तो यहाँ पे जो है आपका कुछ भी नहीं होगा, ठीक है, आपका कोई भी डाटा नहीं आएगा। तो इसलिए आप कोई भी आपके घर में वाईफाई है तो वाईफाई को कनेक्ट कर दो, या फिर आपके पास मोबाइल डाटा एमबी ज़्यादा है तो आप अपने मोबाइल डाटा से भी इसको जो यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। अभी देखो अभी मैंने थोड़ा बैक गया था तो मैंने पूरी सेटिंग यहाँ पे नीचे कर दिया, बैकअप के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। मैंने जस्ट वाईफाई को कनेक्ट किया, बाकी कोई भी सेटिंग उल्टा नहीं किया हूँ, ठीक है। आप अपने डाटा को भी सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर आपके घर में वाईफाई है तो वाईफाई को भी सेलेक्ट कर सकते हो। देखो मेरा हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा बैकअप हो चुका है। अब देखो ये जैसे ही पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो तभी आप यहाँ से बैक जाना, ऐसे डायरेक्टली मत जाना, ठीक है। अब फाइनली दोस्तों हमने पूरी की पूरी चैट्स को बैकअप कर लिया। अब चैट को बैकअप करने के बाद आप जो है आपकी जो व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो इस व्हाट्सअप को यहाँ से जो है डिलीट कर देना है। अब देखो यहाँ पे इस व्हाट्सअप को डिलीट कर दो, जो अभी व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो उसको डिलीट करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आप, आपको जो है दोस्तों व्हाट्सएप का कोई ओल्ड वर्जन डाउनलोड करना पड़ेगा। ओल्ड वर्जन आप कहीं से भी ले सकते हो। आपके बाद आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम ओपन करना है। इंस्टाग्राम पर ये अकाउंट को सर्च करना है, इसका जो यूज़र नेम देख सकते हो। इस इंस्टाग्राम का अकाउंट का लिंक मैं आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। अब देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ले लेना है। अब लेने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, देखो यहाँ पे इस इंस्टाग्राम में जाके आपको जो मैसेज करना है व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन, जस्ट आपको यहाँ पे जाके व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन आपको जो है यहाँ पे मुझे मैसेज करना है, ठीक है। अब देखो जैसे ही व्हाट्सअप का ओल्ड वर्जन आप जो है यहाँ पे मैं आपको दे दूंगा, ये ऑफिशियल व्हाट्सअप ही जस्ट उसका जो है मैंने अपडेट नहीं किया है वही मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है, जस्ट उसको अब मैंने अपडेट नहीं किया है, ठीक है। ये वही व्हाट्सअप है, ठीक है। अब मैं इस व्हाट्सअप को ओपन कर देता हूँ। व्हाट्सअप ओपन करने के बाद मैंने इसके अंदर लॉगिन कर दिया। अब यहाँ मैं मेरे ग्रुप को ओपन कर देता हूँ। ग्रुप को ओपन करने के बाद देखो यहाँ पे मुझे ऊपर जो दोस्तों यहाँ पे जो है कोई भी आपको जो है यहाँ पे ग्रुप के अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे जो है वॉइस का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, डायरेक्टली आपका कॉल का ऑप्शन आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके से कर सकते हो। वीडियो हेल्पफुल लगी वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो समझ नहीं आया तो पीछे करके देख लेना। और इंस्टाग्राम की लिंक मैं मेरी कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, जाके फॉलो करके मैसेज कर लो, व्हाट्सअप ओल्ड वर्जन मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना, तभी ये प्रोसेस काम करेगा। तो गाइस मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ।